Hello aspirants, this is Ahir and welcome you back to SSBCrackExams. Karnataka में इलेक्शंस आ रहे हैं और वहां पर बहुत सारे प्रोमिसेस किए जा रहे हैं, लेकिन इसी प्रोमिसेस के बीच एक वर्ड हमें यहाँ पर ज़्यादातर देखने को मिल रहा है, Uniform Civil Code. तो आज के इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि दरअसल ये Uniform Civil Code होता क्या है, इसके हिस्टोरिकल ओरिजिन्स क्या हैं और खासकर इंडिया में ये डिबेट Uniform Civil Code का कितना रिलेवेंट है आज के ज़माने में, उन सभी के बारे में डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो रिसेंटली ये UCC that is Uniform Civil Code जो है वो न्यूज़ चैनल्स में छाया हुआ था, क्योंकि कर्नाटक असेंबली के इलेक्शन चल रहे थे और वहां पर पूरे स्टार कैंपेनर्स हमारे गए हुए हैं। और हुआ क्या कि जेपी नड्डा साहब जो कि बीजेपी के प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने प्रॉमिस किया कि कर्नाटक में अगर जीत होगी बीजेपी की तो वहां पर Uniform Civil Code को इंप्लीमेंट किया जाएगा, 10 Lakh Jobs Manufacturing Sector में दिए जाएंगे और Bengaluru को जो है वो State Capital Region का टैग यहाँ पर दिया जाएगा। अब इन सभी के बारे में तो हमें पता नहीं है। आज के इस वीडियो में हम Uniform Civil Code के बारे में ज़रूर बात करने की कोशिश करेंगे। तो Uniform Civil Code होता क्या है? देखिए, एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट है जहां पर यह कहा जाता है कि सभी सेक्शन जो कि सोसाइटी के हैं वो irrespective of their religion equally treat किए जाएंगे। यानी कि यहाँ पर एक National Civil Code बनाया जाएगा जिसके तहत सभी के ऊपर रूल्स एंड रेगुलेशंस एक ही हिसाब से होंगे, उनके रिलीजन के बेसिस पर नहीं होगा। यानी कि यहाँ पर अप्लीकेबिलिटी जो है वो Uniformly होगी। कौन से कौन से एरियाज यहाँ पर कवर किए जाएंगे, बेस्ट एग्जांपल समझाने के लिए मैरिज हो गया, डाइवोर्स हो गया, मेंटेनेंस इनहेरिटेंस का इशू, अडॉप्शन या फिर प्रॉपर्टी में सक्सेशंस वगैरह। क्योंकि बेसिकली यहाँ पर मॉडर्न डेमोक्रेसीज जो हैं वो ज़्यादातर इसी भावना पर बेस किए गए हैं कि रिलीजन और मॉडर्न सिविलाइजेशंस के बीच किसी भी तरीके का कनेक्शन नहीं होना चाहिए। सेक्युलरिज्म का भी कॉन्सेप्ट थोड़ा बहुत इसी तरीके से चलता है। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पर क्या है, क्योंकि इंडिया जैसे कंट्री में जो कि बहुत ही डाइवर्सिटी के साथ आगे बढ़ता है, तो यहाँ पर कई सारे रिलीजन्स हैं जिनके खुद के पर्सनल लॉस हैं। तो जाहिर सी बात है कि Uniform Civil Code को लाना एज ऑफ now ये बहुत ही एक ह्यूमंस, ह्यूमंगस टास्क हमें देखने को मिल रहा है, क्योंकि ये सभी रिलीजन्स जो है वो कहीं ना कहीं ऑन the same track नहीं है इस तरीके के एक Uniform Civil Code को लाने के लिए। क्योंकि क्रिश्चियंस का शादी करने का मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, क्रिश्चियंस की शादी करने का तरीका, मुसलमानों की शादी करने का तरीका, पारसियों की शादी करने का तरीका और इनके डाइवोर्स के तरीके भी अलग अलग होते हैं। तो इन सभी को एक ही ट्रैक पर लाकर एक National Civil Code लाना यह बहुत ही मुश्किलदायक काम है। So this is what the concept of Uniform Civil Code is, यानी कि एक नेशनल लेवल का सिविल कोड होगा। क्या कॉन्स्टिट्यूशन में इसके बारे में जिक्र किया गया है? ऑफ कोर्स पार्ट 4 आर्टिकल 44 जो कि directive principles of state policies का हिस्सा है, वहां पर हमें क्लियरली देखने को मिलता है। और यहाँ पर एक सजेशन भी स्टेट को दिया जाता है कि they will endure और the state shall endeavour to provide for its citizen a Uniform Civil Code throughout the territory of India.
सर अच्छी बात तो है, कॉन्स्टिट्यूशन में ऑलरेडी दिया गया है। प्रॉब्लम यह है कि ये नॉन जस्टिसेबल इन नेचर है, यानी कि पार्ट फोर जो कि डीपीएसपी है वो फंडामेंटल राइट्स की तरह नहीं है कि आप सुप्रीम कोर्ट या फिर किसी भी हाई कोर्ट में जाएंगे ये कहकर कि देखो कॉन्स्टिट्यूशन में प्रॉमिस किया गया था लेकिन उसे फुलफिल नहीं किया गया है। यानी कि अब ये सरकार पर डिपेंड करता है कि वो जब चाहे तब, यानी कि जब वक्त उन्हें फीजेबल लगे वो Uniform Civil Code लाने की कोशिश करें। तो डिबेट्स यहाँ पर और डिस्कशंस Uniform Civil Code को लेकर 1947 के पहले भी हो चुके हुए हैं। सबसे पहला लैंडमार्क जो यहाँ पर हमें you know event देखने को मिलता है वो अक्टूबर 1840 में है, जब लेक्स लो की रिपोर्ट जो है वो इशू की गई थी और वहाँ पर ब्रिटिश वालों ने एक इंपॉर्टेंस जो है वो स्ट्रेस किया हुआ था और नेसेसिटी बताई हुई थी कि हमें इंडियन लॉज के कोडिफिकेशन करने में एक यूनिफॉर्मिटी की बहुत ही ज़रूरत है, खासकर क्राइम से रिलेटेड हो, एविडेंस और कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड हो। लेकिन इसी लेक्स लो की रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि पर्सनल लॉज जो हैं खासकर हिंदूज और मुस्लिम्स के, उन्हें सच कोडिफिकेशन के आउटसाइड रखें तो बहुत ही बेहतर होगा। इसी के चलते हुए आगे जाकर इंडियन पीनल कोड हो गया या फिर सीआरपीसी वगैरह, ये सभी कॉमन कोड्स हमें देखने को मिले हुए थे। और साथ ही साथ जब रिवोल्ट ऑफ 1857 हुआ तब क्वीन ने प्रोक्लेमेशन दिया हुआ था 1859 में कि एब्सोल्युटली नॉन इंटरफेरेंस होगा रिलीजियस मैटर में, यानी कि किसी भी तरीके से ब्रिटिश जो है वो हिंदू मुसलमानों के अपने आपसी मामले में अपना हाथ पैर नहीं डालेगी। इंडिपेंडेंस के बाद क्या हुआ, पंडित जवाहरलाल नेहरू और डॉक्टर बी आर अंबेडकर बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट में थे Uniform Civil Code के, लेकिन उसे फंडामेंटल राइट्स के पार्ट में इंक्लूड नहीं किया गया क्योंकि बहुत ही ज़्यादा रिलीजियस फंडामेंटलिज्म उस वक्त था और ज़्यादातर मासस के पास जो था इतना अवेयरनेस नहीं था, इस लेवल की मेच्योरिटी नहीं थी कि वो एक Uniform Civil Code जैसे मैच्योर्ड और एक एडवांस्ड कॉन्सेप्ट को समझ सकें। इसीलिए हमारे फोर फादर्स ने क्या किया, उसे फंडामेंटल राइट्स में या फिर किसी भी जस्टिसेबल पार्ट में नहीं रखा, उसे डीपीएसपी के पार्ट में रखा, यानी कि नॉन जस्टिसेबल नेचर में रखा। और सिंस then कई बार इस तरीके के लैंडमार्क बिल्स और landmark judgments supreme court pass करता रहा है, जो कि बार बार Uniform Civil Code की ओर हमें नजर करते रहा है। ये आप चंद यहाँ पर एग्जाम्पल देख सकते हैं, जैसे कि हिंदू कोड बिल हो गया 1955 का, जहाँ पर हिंदू से रिलेटेड मैरिज का हो गया, फिर उनका डाइवोर्स का, सक्सेशन का वगैरह सब कुछ यहाँ पर आप देख सकते हैं। हिंदू मैरिज एक्ट भी बहुत ही इन्फ्लुएंशियल सा एक एक्ट पास किया गया था। माइनॉरिटी एंड गार्डियनशिप एक्ट हो गया, adopt adoption and maintenance act हो गया, special marriages act, Shah Bano case, Sarla Mudgal case, ये सभी ऐसे केसेस थे जहां पर कहीं ना कहीं जो पैराडिम शिफ्ट होने लगा हुआ था, you know कहीं ना कहीं वुमेन को कम और मेन को ज्यादातर राइट्स यहाँ पर दिए जा रहे थे, तो खासकर जिसके रिलीजियस इंप्लीकेशंस थे जिनकी वजह से, तो उन्हें यहाँ पर सेटराइट करने की कोशिश की गई हुई थी। तो आइए जानने की कोशिश करते हैं कि आर्ग्यूमेंट्स क्या क्या हैं Uniform Civil Code के फेवर में। सबसे पहला, ये इंडिया को इंटीग्रेट करेगा। पंडित नेहरू जी कहते थे ना कि unity diversity, unity in diversity, तो जाहिर सी बात है कि हमें अगर उस यूनिटी को लाना है डाइवर्सिटी में तो एक National Civil Code का लाना बहुत ही ज़रूरत है कि पूरे जितने भी रिलीजन्स हैं, जितने भी कास्ट, जितने भी रीजन्स हैं इंडिया में, वो सभी एक ही सिविल कोड को फॉलो करेंगे, तो नेशनल इंटीग्रेशन तो वैसे ही हो जाएगा। दूसरा, वोट बैंक पॉलिटिक्स में रिडक्शन हमें देखने को मिलेगा। कई बार होता है माइनॉरिटी अपीजमेंट अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज करती हैं, शाह बानो का आप केस देख सकते हैं 1985 में जो हुआ था, खुले तौर पर राजीव गांधी जी की सरकार ने पास करवाया हुआ था बिल जो कि सुप्रीम कोर्ट के रूलिंग के बिल्कुल भी खिलाफ था। और तीसरा, पर्सनल लॉज जो है वो एक लूप होल की तरह यहाँ पर काम करते हैं। देखिए, जाहिर सी बात है कि हम मॉडर्न डेमोक्रेसीज में जहाँ पर रह रहे हैं वहाँ पर फंडामेंटल राइट्स की, इंडिविजुअल लिबर्टी वगैरह की बात करते हैं, लेकिन जब बात पर्सनल लॉज की आती है तो कहीं ना कहीं मेन को ज़्यादातर you know powers दिए गए रादर देन वुमेन। तो ये पैराडिम को भी हमें सही करने की बहुत ही ज़रूरी ज़रूरत है, बैलेंस करने की भी बहुत ही ज़रूरत है। तो कई सारे लूप होल्स हमें इन पर्सनल लॉज में भी देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये कई हज़ारों सालों से आ रहे हैं, मुंडेन तरीके आज के इस मॉडर्न डेमोक्रेसीज में ये काम नहीं करेंगे। नेक्स्ट है sign of modern progressive nation. Yes, जाहिर सी बात है, जितने भी आप वेस्टर्न डेवलप्ड कंट्रीज को देखिएगा ज्यादातर हमें इस तरीके के एक नेशनल सिविल कोड्स देखने को मिलेंगे। तो एक प्रोग्रेसिव नेशन की तरह हमारी छवि बढ़ेगी, वुमेन को ज्यादा से ज्यादा यहाँ पर राइट्स हमें देखने को मिलेंगे। बेस्ट एग्जाम्पल रिसेंटली जो ट्रिपल तलाक का इश्यू हुआ था, जाहिर सी बात थी कि किसी भी रिलीजन में इस तरीके का प्रावधान नहीं था कि तीन बार तलाक कहकर अपनी बीवी को छोड़ दें, और ट्रिपल तलाक को वो वैसे भी स्ट्रक डाउन कर दिया गया था। और कई सारे मुसलमान क्लरिक्स भी आए हुए थे यहाँ पर ये कहने के लिए कि ये जो तरीका फॉलो किया जा रहा है ट्रिपल तलाक का वो दरअसल सही नहीं है, इस्लाम में इसकी गुंजाइश नहीं है। तो इस तरीके के लूप होल्स जो है वो यहाँ पर सेटराइट किए जा सकते हैं। सभी इंडियंस को एक ही तरीके से ट्रीट किया जाएगा, चाहे वो मैरिज का हो, you know inheritance का हो, फैमिली लैंड का इशू हो, जो कोई भी चीज़ हो, यहाँ पर सभी को एक ही तरीके के रूल्स एंड रेगुलेशंस हमें देखने को मिलेंगे। और इंडिया में रियल सेक्युलरिज्म को ये प्रमोट करेगा। कई लोगों में यह गलत धारणा है कि Uniform Civil Code जो है वो लोगों के फ्रीडम को लिमिट करता है, उनके रिलीजियस फ्रीडम को। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, वो दरअसल सभी लोगों को एक ही प्लेटफॉर्म पर लाने की कोशिश करता है। और कई सारे ऐसे प्रोविजंस हैं जो कि हमारे पर्सनल लॉज के हैं, जो कि फंडामेंटल राइट्स के खिलाफ हैं, ह्यूमन राइट्स को वो वॉयलेट करते हैं। और आर्टिकल 25 और 26 गारंटी करते हैं रिलीजन ऑफ फ्रीडम का, जो कि Uniform Civil Code के इन लाइन ही है, ना कि उसके खिलाफ, यानी कि सेक्युलरिज्म को वो अपोज नहीं करता, उसी के साथ ही है। तो इस तरीके के कई सारी चीजें जो है वो हमें देखने को मिलती हैं। लेकिन साथ ही साथ कई सारे चैलेंजेस भी हैं Uniform Civil Code को लेकर। सबसे पहला टास्क जो है वो डिवाइस किस तरीके से करेंगे, जो कि सेट ऑफ रूल्स बनाए जाएंगे, क्योंकि भारत देश है वो बहुत ही बड़ा है, डाइवर्सिटी बहुत ही ज़्यादा है, कई रिलीजियंस हैं, उनमें फिर से कास्ट हैं, कई सारे क्रीड वगैरह भी हैं। तो ये टास्क करेगा कौन? बहुत ही ज़्यादा ह्यूमन ह्यूमंगस ह्यूमंगस टास्क हमें देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ लोगों में बहुत सारा मिसकंसेप्शन और मिस इन्फॉर्मेशन है Uniform Civil Code को लेकर, क्योंकि कई लोगों को लगता है कि Uniform Civil Code जो है वो मेजोरिटेरियनिज्म का एक मार्क है, यानी कि एक हिंदू वे ऑफ लाइफ लोगों पर यहाँ पर थोप दी जाएगी, जो कि ये बहुत ही गलत सा इन्फॉर्मेशन है। कई सारे माइनॉरिटीज में यह धारणा अभी भी बाकी है कि Uniform Civil Code का मतलब क्या है कि हिंदू कोड को लाकर अब हमारे ऊपर अप्लाई किया जाएगा। कई सारे माइनॉरिटीज जो है वो ये क्लेम करते हैं कि मेजोरिटेरियन व्यूज जो है वो उन पर लगाए जाएंगे थ्रू Uniform Civil Code, उन्हें उनके रिलीजियस लॉज पर ही काम करने दें तो बेहतर होगा। पॉलिटिकल विल हमारे पास यहाँ पर सही तरीके से नहीं है। भले ही पंडित नेहरू जी और बाबा साहब ने मेटल हिम्मत दिखाई हुई हो, लेकिन उस ज़माने के वक्त के साथ साथ ये फिजिबल नहीं था कि इस तरीके का बोल्ड स्टेप लिया जाए और आज भी इस तरीके का पॉलिटिकल लीडरशिप हमें इंडिया में देखने को नहीं मिल रहा है। और कई सारे चेंजेस लाने पर होगा क्या कि विमेन को जो अधिकार इतने साल नहीं दिए गए थे उनमें भी चेंजेस लाए जाएंगे। लेकिन चैलेंज क्या है, in spite of best example आप देख सकते हैं, हिंदू इनहेरिटेंस एक्ट पास किया गया था जिसके तहत वुमेन को भी इक्वल राइट्स यहाँ पर लगभग 2005 के आसपास ये यू नो प्रावधान जो है वो दिया गया था। लेकिन बिकॉज ऑफ दैट कितना परसेंटेज ऑफ प्रॉपर्टी जो है लैंड की वुमेन के नाम पर हुई है, कितना टेंजिबल चेंज हमें देखने को मिल रहा हुआ है। यानी कि महज कोड लाने से क्या हो जाएगा, एक टेंजिबल चेंज तो हमें देखने को मिले। और दूसरा, अलग अलग रिलीजियस कम्युनिटीज जो हैं वो उनके अलग अलग पर्सनल लॉस हैं और ज़्यादातर पॉलिटिशियंस वोट बैंक पॉलिटिक्स के लिए उन पर्सनल लॉस का और उन कम्युनिटीज़ का इस्तेमाल बहुत बुरी तरीके से करते हैं। तो ये भी बहुत ही ज़बरदस्त सा चैलेंज हमें देखने को मिला हुआ है। क्या कुछ सजेशंस हमें यहाँ पर देखने को मिलेंगे? सबसे पहली चीज़, as of now currently uniform civil code लाना फीजिबल नहीं होगा, क्योंकि लोगों में आज भी उसका उस किस्म का प्रोग्रेसिव और ब्रॉड माइंडेड आउटलुक देखने को हमें नहीं मिलता है। और Uniform Civil Code जो वो सभी रिलीजन्स के बेस्ट इंटरेस्ट में होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि किसी भी एक या दो मेजॉरिटी रिलीजियस के कम्युनिटीज़ को साथ लेकर हम आगे बढ़ें और बाकी के माइनॉरिटीज़ को हम दूर करें, ये बिल्कुल भी गलत है। और साथ ही साथ चंद एमिनेंट ऐसे जूरिस्ट की हम कमेटी बनाएं जो कि सीरियसली उस Uniform Civil Code के बारे में काम करेंगे, जो ठीक है, जो कि अलग अलग जितने भी रिलीजियस कम्युनिटीज़ हैं उन सभी के सेंटिमेंट्स को मद्देनजर रखते हुए वो इस तरीके का एक कोड बनाए। और आखिर में जो कि मैटर बहुत ही सेंसिटिव नेचर में है, चाहिए कि ये चेंज, चाहिए कि ये इनिशिएटिव जो है वो रिलीजियस ग्रुप से ही आए। तो सरकार भी इसीलिए वेट कर रही है कि हिंदूज हो, मुसलमान हो, क्रिश्चियन हो, पारसी हो, रिलीजियस जो इनके ग्रुप है, इनके डिनोमिनेशन है, वहीं से इनिशिएटिव आए Uniform Civil Code के लिए। तो ये थी चंद बातें आपको जाननी थी Uniform Civil Code के बारे में। वीडियो को एंड करने से पहले आपको एक और बार याद दिला दूं कि SSBCrackExams के पास ssb interview से related full fledged online course available है, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइसेस में है। हर महीने इसके नए बैचेस स्टार्ट होते हैं। अपने फ्रेंड्स के साथ भी इंफॉर्मेशन जरूर शेयर कीजिएगा। We provide you courses like NDA, CDS, AFCAT, Territorial Army, ACC, MNS, and Warrior 10 is a code which you should use so that you get 10% discount. Meet you next time. Until then, stay healthy, stay safe. Thank you for watching my video. Jai Hind.
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और ssb interview, nda, cds, afcat जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।